Hello student, welcome to our YouTube channel commerce proficiency. आज की क्लास में हम कवर करेंगे equity एंड लाइबिलिटी की एक्सप्लेनेशन, यानी कि मीनिंग डिटेल में इसका कवर करेंगे कि equity एंड लाइबिलिटी साइड पे कौन से सब हेड है जो कवर किए जाएंगे। इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको कवर कराया था डिफरेंस क्या है कंपनी की balance sheet में और फर्म की balance sheet में, और कौन से जनरल गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शन को फॉलो किया जाएगा balance sheet को प्रिपेयर करते समय। अगर अभी तक आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। और अभी तक अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe नहीं किया, subscribe कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखकर आपकी स्टडी बूस्टअप हो। Explanation of equity and liability side पे हम सबसे पहले पढ़ते होते हैं shareholders fund के बारे में। shareholders fund के अंदर हम दो चीज़ों को कवर करके चलते हैं, एक तो share capital आती है, दूसरा आता है reserve and surplus. तो यहाँ पे share capital का मतलब क्या होता है कि इस हेड के अंदर जो share capital होती है इसके कुछ इंपॉर्टेंट आइटम्स होती हैं जो share capital के अंदर हम शो करते हैं। तो किन आइटम्स को हम share capital के अंदर शो करेंगे तो हम कवर करेंगे इसको, कितने नंबर और कितनी अमाउंट है शेयर की ऑथराइज की गई है। नेक्स्ट हम शामिल करेंगे share capital के अंदर कि कितने नंबर ऑफ शेयर इशू किए जाएंगे, कितने सब्सक्राइब और फुल्ली पे हो चुके हैं, subscribe but not fully paid कितने हैं, पार वैल्यू कितनी है शेयर्स की। ऐसे ही reconciliations of the number of shares outstanding at the beginning and at the end of the reporting period. तो यहाँ पे रिकनसाइल किया जाएगा उन नंबर ऑफ शेयर्स को जो अभी आउटस्टैंडिंग है बिगिनिंग में और end of the reporting period के टाइम पे। Share in a company held by each shareholders holding more than 5% shares specifying the number of shares held. तो यहाँ पे कितने शेयर्स कंपनी के ईच शेयर होल्डर द्वारा अगर लिए गए हैं 5% से ज़्यादा तो स्पेसिफाई किए जाएंगे कि नंबर कितने शेयर्स है जो कितने हेल्ड किए गए उनके पास। For, for the period of 5 years immediately preceding the date at which the balance sheet is prepare. तो कहता यहाँ पे जैसे ही उसके 5 ईयर्स इमीडिएट प्रीसीडिंग होता है, जैसे मान लो 2023 है, 2023 का प्रीसीडिंग ईयर कौन सा कहलाएगा 2022। तो यानी कि जैसे ही balance sheet प्रिपेयर की गई है उसके प्रीवियस इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर्स को हम कंसीडर करेंगे, जिसमें 5 ईयर्स का डाटा लिया जाएगा। कौन कौन से डाटा शामिल किए जाएंगे इसके अंदर, कहते हैं एग्रीगेट नंबर और क्लास ऑफ शेयर्स जो अलॉट किए गए हैं फुल्ली पेड अप शेयर्स की। Consider other than cash, consideration other than cash का मतलब क्या है कि इसमें वो शेयर्स शामिल किए जाते हैं। कई बार कंपनी क्या करती है, कुछ असेट्स वगैरह को परचेज कर लाती है, उसमें कैश देने के बजाय कंपनी अपनी कंपनी के शेयर्स जो इशू कर देती है उसको, तो उसको बोलते हैं purchase consideration other than cash. यहाँ पे जैसे एग्जांपल के लिए कहते हैं जो शेयर इशू किए गए परचेज असेट परचेज करने के बदले या फिर कुछ सर्विस ली गई है उसके बदले, and for underwriting commission etcetera, इसके बदले जब कंपनी अपनी कंपनी के शेयर्स इशू कर देते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, Purchase consideration other than cash बोला जाता है। तो यहाँ पे जो एग्रीगेट नंबर्स होते हैं और क्लास होते हैं शेयर्स जो अलॉट किए गए हैं, fully paid up by way of bonus share, bonus share के रूप में कितने इशू किए गए हैं वो भी शामिल किए जाएंगे। और एग्रीगेट नंबर और class of shares brought back, तो कितने शेयर्स का जो बाय बैक कर लाई कंपनी, तो वो भी इसके अंदर शामिल करके चलेंगे। तो यहाँ पे कॉल्स अनपेड में कौन सी कॉस्ट को शामिल किया जाएगा, कहता है showing aggregate value of call unpaid by director and officer, कहता है जितने भी कॉल्स अनपे हैं डायरेक्टर और, और ऑफिसर्स की वो यहाँ पे शो की जाएगी एग्रीगेट करके यानी टोटल करके। कॉल्स अनपेड यानी कि calls in arrears will be shown as a deduction from subscribe but not fully paid up capital. जब हम share capital के अंदर शो करेंगे share capital को तो उसमें हम दिखाएंगे जब subscribe but not fully paid up वाला, तो उसके अंदर जो कॉल्स इन एरर होगा उसको हम माइनस करके चलेंगे। तो इसमें मैं आगे करवाती हूँ इसको कैसे हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे। तो जस्ट अभी थियोरेटिकल पार्ट कवर करते हैं, फिर नेक्स्ट इसको मैं समझाती हूँ कैसे इसका कवर करेंगे। कहते हैं फोरफिट शेयर्स जो अमाउंट ओरिजिनली पेड अप की जाती है उसको हम फोरफिट कर लेते हैं। फोरफिट का मतलब क्या होता है कि शेयर का पैसा जब्त कर लेना। कौन सा पैसा जब्त किया जाएगा, जो वो ऑलरेडी पे कर चुका है। कहते हैं इसको शो किया जाएगा ऐड करके सब्सक्राइब कैपिटल के अंदर, यानी कि जो एडिंग किया जाएगा सब्सक्राइब कैपिटल के अंदर शेयर फॉरफिट का जो पैसा होगा। तो यहाँ पे कैसे इसको डिस्क्लोज करेंगे balance sheet के अंदर, तो यहाँ पे इसका प्रोफॉर्मा गिवन है। balance sheet के अंदर जब हम share capital को शो करेंगे तो जैसे नाम आ जाए कंपनी का और जो balance sheet एज एट जो भी डेट होगी उसकी और रुपीज जितने भी होंगे उसमें सबसे पहले जब मेन हेड आता है equity एंड लाइबिलिटी, उसके अंदर shareholders fund में हम शो करेंगे share capital को। तो share capital को कैसे दिखाएंगे, तो यहाँ पे नोट्स टू अकाउंट्स बनाया जाता है, उसके अंदर सबसे पहले अथोराइज कैपिटल आती है, फिर issued capital आती है, देन हम लेके चलते हैं इसके अंदर सब्सक्राइब कैपिटल को। सब्सक्राइब के अंदर फुल्ली पेड और नॉट फुल्ली पेड अप दोनों लेके चलेंगे। नॉट फुल्ली पेड अप में हम कॉल्स इन एरर को माइनस कर देते हैं और लास्ट में जो शेयर फॉरफिट होता है उसको लेके चलेंगे। अब जो ये हमने डाटा पढ़ा है इसका एक एक करके हम एक्सप्लेनेशन कवर करते हैं कि अथोराइज कैपिटल क्या होती है, issued क्या होती है, तो हम इसको समझते हैं। सबसे पहले हमारे पास आती है अथोराइज कैपिटल, जिसे मैक्सिमम कैपिटल बोलते हैं। अथोराइज्ड कैपिटल, अथोराइज कैपिटल ये वो कैपिटल होती है जो कंपनी को अपनी पूरी लाइफ टाइम के दौरान जो इस्तेमाल करनी होती है। इसको हम रजिस्टर्ड कैपिटल बोलते हैं, नॉमिनल कैपिटल बोलते हैं, इसको जो नॉमिनल है जो कैपिटल बोला जाता है। अथोराइज कैपिटल में से क्या होता है कि ये तो वो कैपिटल होता है जो पूरी लाइफ टाइम के दौरान कंपनी को चाहिए होती है, लेकिन कंपनी को एट प्रेजेंट अगर जरूरत पड़ती है पैसे की तो इस अथोराइज कैपिटल का कुछ पार्ट क्या कर देती है कंपनी, इशू कर देती है, तो उसको बोला जाता है फिर issued capital. जब अथोराइज कैपिटल का कुछ पार्ट कंपनी क्या करती है, इशू कर देती है, उसको बोलते हैं issued capital. जो पार्ट उसने फ्यूचर में इशू करना होता है उसको बोलते हैं, यहाँ पे इशू आ गया तो यहाँ पे अनइशूड रह जाएगा, यानी कि जो अभी तक इशू नहीं किया गया तो वो आ जाएगा अनइशूड कैपिटल के अंदर। अथोराइज कैपिटल मैक्सिमम जो पूरी लाइफ टाइम के दौरान चाहिए होती है, इसमें जब कंपनी को पैसा चाहिए होता है, कैपिटल चाहिए होती है इस साल, तो उसमें से एग्जाम्पल के लिए लेते हैं कंपनी को, मान लो कि एक हज़ार करोड़ है जो पूरी लाइफ टाइम के दौरान है जो कैपिटल चाहिए होती है, इसको ऑथराइज बोलेंगे। मान लो इस बार कंपनी को पैसे की ज़रूरत पड़ गई है, तब यहाँ पे कंपनी ने एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि जो इशू कर दिए वो तेरह हज़ार शेयर्स इशू कर दिए गए हैं, और जो ईच है वो कितने शेयर कितने का ईच है, सौ रुपये का जो ईच है। तो यहाँ पे तेरह हज़ार के तेरह हज़ार ज़रूरी नहीं है कि पूरे का पूरे पब्लिक सब्सक्राइब कर ले। तो यहाँ पे इशूड में से कुछ शेयर जो होते हैं वो सब्सक्राइब कर लिए जाते हैं पब्लिक द्वारा, सब्सक्राइब कैपिटल कहलाती है वो जो पब्लिक द्वारा सब्सक्राइब कर ली जाती है। जो पब्लिक द्वारा सब्सक्राइब नहीं की जाती उसको अनसब्सक्राइब्ड कैपिटल बोला जाता है, अनसब्सक्राइब कैपिटल में आ जाती है। जैसे एग्जांपल के लिए ले लेते हैं कि इस तेरह हज़ार शेयर्स में जो पब्लिक ने सब्सक्राइब कर लिए वो बारह हज़ार शेयर्स है जो सब्सक्राइब कर लिए गए हैं, और जो तेरह में से बारह सब्सक्राइब कर ले तो एक हज़ार शेयर्स है जो वो अनसब्सक्राइब रह चुके हैं। तो यहाँ पे बारह हज़ार शेयर्स और हंड्रेड रुपी का जो ईच है, ऐसे ही एक हज़ार शेयर्स हंड्रेड रुपी का क्या वो ईच है। तो यहाँ पे सब्सक्राइब में नेक्स्ट हमारे पास आते हैं subscribe but not fully paid up और subscribe but fully paid up. तो यहाँ पे केस क्या रहता है कि कई बार कंपनी क्या करती है, जैसे सौ रुपया मंगवाया कंपनी ने तो उसमें से कुछ शेयर्स ऐसे होते हैं जो सारे के सारा सौ का सौ पे करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे रहते हैं कि जो पे नहीं करते, उसको एरर्स में शामिल किया जाता है जो पे नहीं करते हैं। तो यहाँ पे इसके दो हिस्से बन जाते हैं, subscribe and fully paid up. तो फर्स्ट आता है कि सब्सक्राइब हो चुके हैं, subscribed and fully paid up, कि उन्होंने क्या कर दिया, फुल पे अप कर दिया, फुल्ली पेड अप। दूसरा होता है कि सब्सक्राइब तो हो चुके हैं, सब्सक्राइब्ड बट क्या हुआ, नॉट फुल्ली पेड अप, कि उन्होंने फुल्ली पे अप नहीं किया, नॉट फुल्ली पेड अप, यानी कि सब्सक्राइब, सब्सक्राइब तो है ही है वो ऑलरेडी, लेकिन उन्होंने पैसा पूरा नहीं दिया। सब्सक्राइब और फुल्ली पेड अप में क्या होता है कि कंपनी ने सौ रुपया मंगवाया था तो उन्होंने सौ का सौ दिया, सौ का सौ दे दिया क्योंकि फुल्ली पेड अप है। नॉट फुल्ली पेड अप का मतलब क्या है कि सौ रुपये मंगवाया लेकिन कुछ शेयर होल्डर ऐसे होते हैं जिन्होंने बीच में दिया नहीं है, दिया नहीं उनको किस में शामिल किया जाता है, कॉल्स इन एरर के अंदर। बुक में एक्सप्लेनेशन क्या कहती है कि जो ऑथराइज कैपिटल होती है, ऑथराइज कैपिटल ये रेफर करती है वो अमाउंट जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर दिखाई जाती है कंपनी द्वारा, ये मैक्सिमम कैपिटल होती है जो कंपनी को authorise to issue share during life time, जो पूरी लाइफ टाइम के दौरान कंपनी को ऑथराइज की जाती है कि इशू कर सकती है। जो ये अमाउंट होती है ऑथराइज कैपिटल की, इसको डिस्क्लोज किया जाता है फॉर इंफॉर्मेशन ओनली, सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए हम दिखाते हैं जब balance sheet का नोट्स टू अकाउंट हम बनाते हैं। That it is not added to the total, तो इसको टोटल के अंदर नहीं दिखाते, सिर्फ इसको डिस्क्लोज करना होता है जब हम नोट्स टू अकाउंट्स को प्रिपेयर करते हैं। ऑथराइज में से जब हम कुछ पार्ट इशू कर देते हैं तो उसको बोलते हैं issued capital. Issued capital कहते हैं वो कैपिटल होती है जो पार्ट होती है ऑथराइज का ही, जो इशू कर जाती है एक्चुअल में ऑफर कर दी जाती है पब्लिक को सब्सक्राइब करने के लिए, और जो रिमेनिंग पार्ट रहता है ऑथराइज कैपिटल का उसको अनइशूड बोलते हैं, जिसको अभी तक इशू नहीं किया गया, जिसको बाद में कंपनी इन फ्यूचर के अंदर इशू करेगी। It may be यहाँ पे कहते हैं नोट करने वाली बात ये है that issued capital can be equal to और less than the authorise capital. कहते हैं जो issued capital होती है इक्वल या फिर लेस देन हो सकता है ऑथराइज से, क्योंकि जो अमाउंट होती है the amount of issued capital is also disclose for information only. यहाँ पे जो अमाउंट होती है इशूड की वो भी सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए डिस्क्लोज करते हैं हम नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर, इसको भी हम ऐड नहीं करते टोटल कैपिटल के अंदर। तो यहाँ पे जो issued capital होती है ऑथराइज में से इशू की जाती है। अगर इशूड पूरी की पूरी सब्सक्राइब हो चुके हैं तब तो हम इसको इशूड है सब्सक्राइब के नाम से दिखा देंगे क्योंकि सेम ही अमाउंट आ जाएगा। लेकिन हमें जो मेन दिखाना होता है वो अमाउंट दिखाना होता है जो एक्चुअल में कंपनी को रिसीव हो चुका होता है। तो नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर जो ऑथराइज होती है ये भी जस्ट डिस्क्लोज की जाती है लेकिन शामिल नहीं की जाती टोटल के अंदर। ऐसे issued capital जस्ट डिस्क्लोज की जाती है नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर लेकिन इसको शामिल नहीं करते टोटल के अंदर। उसके बाद आती है सब्सक्राइब कैपिटल। सब्सक्राइब वो कैपिटल होती है जो कंपनी इशू करती है और पब्लिक द्वारा वो सब्सक्राइब हो जाती है, यानी कि जितने में, जितने शेयर्स में ऑलरेडी मतलब एक्चुअल में, एक्चुअल के अंदर पब्लिक ने पैसा लगा दिया जिन शेयर्स के अंदर, उसको बोलते हैं पर सब्सक्राइब कैपिटल। सब्सक्राइब कैपिटल ये वो पार्ट होते हैं, इसी issued capital का वो पार्ट होते हैं जो सब्सक्राइब किया जाता है पब्लिक द्वारा। जैसे एग्जांपल के लिए तेरह हज़ार शेयर सौ रुपये का ईच जो ऑफर किए गए थे, लेकिन पब्लिक ने सिर्फ बारह हज़ार शेयर्स के अंदर पैसा लगाया, तो यहाँ पे बारह हज़ार शेयर सौ रुपये के ईच से तो बारह लाख रुपये क्या हो जाएगी हमारे लिए सब्सक्राइब कैपिटल हो जाएगी। अब सब्सक्राइब के अंदर भी दो केस बनते हैं। सब्सक्राइब कैपिटल को जब शो किया था balance sheet के अंदर तो इसके दो हेड बनते हैं, सब्सक्राइब हो चुके हैं और फुल्ली पे हो चुके हैं। दूसरा सब्सक्राइब हो चुके हैं लेकिन फुल्ली पेड अप है जो नहीं हुए हैं शेयर। तो यहाँ पे पहला केस कवर करते हैं, अगर सब्सक्राइब हो चुकी है और फुल्ली पेड अप हो चुके हैं इसमें क्या कंसिडर करेंगे कि जो share capital होती है वो सब्सक्राइब और फुल्ली पेड अप होती है when both of the following condition are fulfil. जब दो कंडीशन ये फुलफिल हो जाएंगी तब उसको हम शो करेंगे subscribe and fully paid up के अंदर। The company has called the entire nominal face value of the share, यानी कि अगर सौ रुपये का ईच है तो सौ के सौ मंगवा चुकी है कंपनी, या फिर दस रुपये का ईच है दस के दस रुपये कंपनी ने मंगवा लिए हैं। नेक्स्ट में जितने कंपनी ने मंगवाए थे उतने उसको क्या हो चुके हैं, रिसीव हो चुके हैं। इसी को बोलेंगे हम सब्सक्राइब और फुल्ली, यानी जितने कंपनी ने मंगवाए उतने कंपनी को रिसीव हो चुके हैं। अगर दस रुपये के फेस वैल्यू दस रुपये मंगवा लिए तो दस के दस रिसीव हो चुके हैं, तो उसको सब्सक्राइब और फुल्ली पेड के अंदर आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के कहते हैं वोल्टास लिमिटेड ने इशू किया है पाँच लाख इक्विटी शेयर है, दस रुपये का ईच है, तो यहाँ पे जो कॉल्ड की जाएगी फुल नॉमिनल फेस वैल्यू, यहाँ पे दस रुपये क्या कहलाती है उसकी फेस वैल्यू जिसे हम नॉमिनल वैल्यू बोलते हैं। Since the company has called the full nominal value, यानी कि दस रुपये उसने कंपनी मंगवा लिए, दस के दस क्या आ चुके हैं उसको रिसीव हो चुकी है, तो इसको कहते हैं शो किया जाएगा सब्सक्राइब और फुल्ली पेड अप के अंदर। तो share capital is shown in the notes to accounts, कैसे इसको दिखाएंगे नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर? Share capital के अंदर सब्सक्राइब कैपिटल जो होती है उसके अंदर दिखाएंगे कि पाँच लाख इक्विटी शेयर थे, दस रुपये का ईच है, तो यहाँ पे पचास लाख रुपये जो शो कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट केस आता है subscribe but not fully paid up. यहाँ पे सब्सक्राइब तो हो चुके शेयर, लेकिन शेयर होल्डर ने पूरे का पूरा पैसा नहीं दिया जितना कंपनी ने मंगवाया था, यानी कि फेस वैल्यू के हिसाब से पूरा पैसा पे नहीं किया शेयर होल्डर ने।
एरर है, कुछ ना कुछ कॉल्स क्या की गई है, एरर की गई है, मंगवाई तो गई थी लेकिन शेयर होल्डर द्वारा पे नहीं की गई। तो यहाँ पे कहता है when the company has called up the full nominal value, कहता है पूरी वैल्यू मंगवाई गई थी, जैसे दस रुपये का ईच है तो दस के दस रुपये मंगवाए गए थे, but the share holder has not paid some part of the nominal value. तो यहाँ पे कुछ शेयर होल्डर ऐसे थे जिन्होंने कुछ वैल्यू है जो पे नहीं की। जैसे एग्जाम्पल के लिए कहता है एक्स लिमिटेड ने इशू किया एक लाख शेयर, दस रुपये का ईच है, दस रुपये क्या बनते हैं उसकी फेस वैल्यू जिसे हम नॉमिनल वैल्यू बोलते हैं, तो कहते हैं इट कॉल्ड अप, तो कहते हैं दस के दस मंगवाए गए हैं, ड्यूली रिसीव्ड, कहता है रिसीव हो चुके हैं, लेकिन किसको छोड़ के, एक्सेप्ट मतलब किसको छोड़ के, एक ऐसा शेयर होल्डर था जिसके पास पाँच हज़ार इक्विटी शेयर थे, उसने हमें दो रुपये कॉल किया जो नहीं दी। तो यहाँ पे हमने देखा कि एक लाख तो शेयर्स है और दस रुपये का ईच है, तो यहाँ पे पाँच हज़ार शेयर्स ने कॉल नहीं दी, पाँच हज़ार शेयर जिन्होंने कॉल नहीं दी उसको किस हेड के अंदर डालेंगे हम, पाँच हज़ार शेयर्स हैं ये जिन्होंने कॉल नहीं दी, तो ये जाएँगे subscribed, subscribed but not fully paid up, कि इन्होंने फुल पे अप है जो नहीं किया, नॉट फुल्ली पेड अप, यहाँ पे पेड अप नहीं किया, इन्होंने दो रुपये हैं जो फाइनल कॉल के नहीं दिए, दस रुपये का था, दस में से दो रुपये इन्होंने नहीं दिए, तो पाँच हज़ार शेयर्स है जिन्होंने अपने को नहीं दिए, तो एक लाख में से पाँच हज़ार गए तो पचानवे हज़ार शेयर्स तो ऐसे हैं जो किस हेड के अंदर जाएँगे, सब्सक्राइब भी हो चुके हैं, सब्सक्राइब्ड भी हो चुके हैं एंड फुल्ली पेड अप भी हो चुके हैं, यानी कि उन्होंने सारा पैसा जो दे दिया, फुल्ली पेड अप भी हो चुके हैं, यानी कि दस के दस रुपये उन्होंने दे दिए हैं। तो जब हम balance sheet के अंदर दिखाएँगे subscribe and fully paid up के नाम से, तो हम इसमें दिखाएँगे कि पचानवे हज़ार शेयर्स हैं, इन्होंने दस रुपये के दस रुपये दे दिए कंपनी को, तो यहाँ पे साढ़े नौ लाख है जो उनके आ चुके हैं। लेकिन यहाँ पे जो पाँच हज़ार शेयर से, पाँच हज़ार शेयर से कंपनी ने दस रुपये मंगवाए थे, पचास हज़ार जो बनते हैं, लेकिन इन्होंने पाँच हज़ार शेयर्स ने दो रुपये की कॉल है जो नहीं दी, यानी कि दस हज़ार है जो नहीं दिए, तो दिए कितने इन्होंने, सिर्फ चालीस हज़ार। तो यहाँ पे नौ पचास तो इनसे शामिल होंगे, नौ पचास तो इनसे मिल गए हैं और चालीस हज़ार जो इनसे मिल गए हैं, तो नौ पचास और चालीस टोटल कितना मिल चुका कंपनी को, नौ लाख नब्बे हज़ार। तो नौ लाख नब्बे हज़ार कहाँ दिखा दिया जाएगा, balance sheet के अंदर दिखा दिया जाएगा। ये केस तो बनता है जब कंपनी ने पैसे मंगवाए, फेस वैल्यू मंगवाई, लेकिन शेयर होल्डर ने पे नहीं की। अब नेक्स्ट केस ऐसा आता है कि जहाँ पे कंपनी खुद ही है, पैसा पूरा मंगवाती नहीं है, यानी कि कुछ कैपिटल को रिजर्व कर लेती है वो। कहते हैं when the company has not called up the full nominal value of share, यानी कि यहाँ पे कंपनी ने खुद से ही पूरी वैल्यू मंगवाई नहीं है। जैसे एग्जांपल के लिए गाडोर लिमिटेड ने इशू किया दो लाख इक्विटी शेयर, दस रुपये की फेस वैल्यू है, सिर्फ आठ रुपये कंपनी ने मंगवाए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो शेयर्स है जो शो किए जाएँगे subscribe but not fully paid up के नाम से, कैसे दिखाएँगे, दो लाख तो शेयर्स हैं और यहाँ पे दस रुपये की फेस वैल्यू, लेकिन कंपनी ने सिर्फ मंगवाए कितने, आठ, तो कंपनी को मिलेंगे भी कितने, सिर्फ आठ रुपये के हिसाब से मिलेंगे। तो जब हम इसको share capital के नाम से दिखाएँगे तो यहाँ पे कैसे इसको शो किया जाएगा, तो पहले इसका हम शो करेंगे तो सब्सक्राइब और but not fully paid up के नाम से दो लाख शेयर दस रुपये में सिर्फ आठ रुपये कंपनी ने मंगवाए हैं, तो दो लाख गुना में आठ करके सोलह लाख balance sheet के अंदर जो दिखा दी जाएंगे। कहते एक सिचुएशन में अराइज, कहते ये सिचुएशन तब अराइज होती है that out of the above two lakh equity share, कहते जो ये ऊपर दो लाख शेयर्स है इनमें से अगर शेयर होल्डर होल्ड करते जो पाँच हज़ार shares have not paid the first call, मान लो उन्होंने फर्स्ट कॉल नहीं दी इस सिचुएशन में, तो कहते हैं share capital कैसे दिखाई जाएगी नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर। तो अब हम इसको दिखाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेंगे share capital, उसके अंदर subscribe capital, subscribe but not fully paid up के अंदर इसको दिखाया जाएगा कि कंपनी ने दो लाख इक्विटी शेयर से दस रुपये का था लेकिन आठ रुपये मंगवाए थे, दो लाख गुना में आठ सोलह लाख मंगवाए हैं, लेकिन पाँच हज़ार शेयर्स ने हमें कॉल नहीं दी, तो इसमें से लेस कर दिया जाएगा पाँच हज़ार गुना में तीन पंद्रह हज़ार है जो नहीं मिले, तो कितना एक्चुअल में रिसीव है कंपनी को पंद्रह पचासी, तो ये पंद्रह पचासी कहाँ चला जाएगा balance sheet के अंदर। तो यहाँ पे हमने subscribe but not fully paid up के अंदर है जो दिखा दी दोनों अमाउंट है जो। कहते जो ये टर्म यूज़ किया जाते हैं called up and paid up, कहते हैं रेफर करते हैं in case of share capital के अंदर। कैसे, क्या जो कॉल्ड अप रेफर करती है कि part of the face value the called up by the director from the share holder. Called up का मतलब क्या है कि डायरेक्टर जो कंपनी का उसने शेयर होल्डर से पैसा मंगवाया है, कॉल्ड किया है, मंगवाया गया है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर डायरेक्टर है वो call at the rate of sixty per share twelve thousand shares of hundred each, तो यहाँ पे सौ रुपये में से अगर डायरेक्टर ने साठ रुपये मंगवाया तो साठ रुपये क्या कहलाएंगे, कॉल्ड अप कैपिटल कहलाएंगे। तो यहाँ पे बारह हज़ार शेयर्स हैं, साठ रुपये मंगवाए हैं तो बारह छः बहत्तर तो सात बीस क्या हो जाएंगे यहाँ पे कॉल्ड अप कैपिटल कहलाएगी। जो रिमेनिंग अमाउंट होगी चालीस को, कि सौ में से साठ रुपये मंगवा लिए हैं, चालीस नहीं मंगवाए तो वो कौन सी कहलाएगी, अनकॉल्ड अप कैपिटल कहलाएगी, क्योंकि अभी तक वो मंगवाई नहीं गई है। अब नेक्स्ट टर्म जो इस्तेमाल की जाती है वो होती है पेड अप, कि कॉल्ड तो मतलब साठ रुपये मंगवा लिए लेकिन पे कितने किए गए हैं शेयर होल्डर द्वारा, वो यहाँ पे पेड अप के अंदर आएंगे। कहते हैं paid up refer to the portion of called up capital, कहते हैं कॉल्ड अप कैपिटल का वो हिस्सा होता है जो एक्चुअल में रिसीव होता है, पे किया जाता है शेयर होल्डर द्वारा। जो यूजली जो कॉल्ड अप कैपिटल होती है और जो पेड अप कैपिटल होती है वो सेम होती है। किस केस में, किस केस को छोड़ के अगर कुछ शेयर होल्डर हैं अगर not have paid the amount of calls. देखो कॉल्ड अप और पेड अप सेम कब होगी, जब मान लो कि डायरेक्टर ने साठ रुपये मंगवाए और साठ रुपये ही शेयर होल्डर द्वारा पे किए गए, तब तो दोनों क्या होगी, सेम होगी। अगर कुछ शेयर होल्डर कुछ पैसा पे नहीं कर दिया तो उसको किस नाम से दिखाएगा, कॉज इन एरर के नाम से दिखाया जाएगा, क्योंकि कुछ शेयर होल्डर ने क्या किया है, डिफॉल्ट किया कॉज को पे करने के लिए, तो उसको कॉज इन एरर के अंदर जो दिखा दिया जाएगा। कहते हैं अगर शेयर होल्डर ने पे कर दिए पाँच अगेंस्ट कॉल्ड अप आठ, आठ के बदले, मतलब आठ मंगवाए गए थे लेकिन पाँच रुपये पे किए हैं, तो यहाँ पे पाँच रुपये तो पेड अप हैं, तो यहाँ पे आठ में से पाँच तो उसने दे दिए, जो तीन नहीं दिए हैं तो वो क्या कहलाएंगे, कॉज इन एरर कहलाएगी। कि जो पेड अप कैपिटल है जो उसको कॉल्ड अप कैपिटल लेस कर देंगे amount of calls in error, तो यहाँ पे कैसे दिखाया जाएगा, कॉल्ड अप कैपिटल में से अगर माइनस कर देंगे एरर तो क्या आ जाएगी, पेड अप, कितना एक्चुअल में पे किया गया है, अ, शेयर होल्डर द्वारा।
Share capital के बाद हम नेक्स्ट दिखाते होते हैं reserve and surplus को, जो शेयर होल्डर फंड के अंदर ही आता है। Reserve and surplus में हम किन चीज़ों को शामिल करते हैं? सबसे पहले आता है capital reserve. Capital reserve क्या होता है? ये वो reserve होता है जो capital प्रॉफिट में से जो क्रिएट किए जाते हैं। Capital प्रॉफिट वो प्रॉफिट होते हैं जो नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं। नॉन रिकरिंग नेचर का मतलब क्या होता है कि जो कभी कभार होते हैं उसको बोलते हैं नॉन रिकरिंग नेचर। तो यहाँ पे capital reserve किसे बोला जाता है? कहते हैं in addition to the normal profit. कहते हैं नॉर्मल प्रॉफिट के अलावा कंपनी को जब capital प्रॉफिट होते हैं तो उसमें से कंपनी क्या करती है, reserve क्रिएट कर लेती है, जिसको क्या बोला जाता है, capital reserve बोला जाता है। यानी कि जो capital reserve क्रिएट किए जाते हैं ये capital प्रॉफिट में से क्रिएट किए जाते हैं। जो ये रिजर्व्स होते हैं जनरली अवेलेबल नहीं किए जाते डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैश डिविडेंड के लिए, यानी कि capital reserve में से हम डिविडेंड है जो शेयर होल्डर को नहीं देंगे, जो प्रॉफिट रिसीव किए जाते हैं इन हेड से, तो उसको उससे हम क्या क्रिएट करते हैं, capital reserve क्रिएट करते हैं। यानी कि capital reserve वो reserve होते हैं जो out of capital profit create किए जाते हैं। जब कंपनी में capital प्रॉफिट मिलता है उसमें से capital reserve जो क्रिएट कर लिए जाते हैं। Capital प्रॉफिट वो प्रॉफिट होते हैं जो नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं, यानी कि जो प्रॉफिट कभी कभार होते हैं कंपनी को वो capital प्रॉफिट कहलाते हैं। तो जो capital reserve का इस्तेमाल कंपनी डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नहीं कर सकती, क्योंकि जो डिविडेंड होता है वो रिवेन्यू नेचर का होता है, तो रिवेन्यू नेचर का खर्चा पूरा करने के लिए capital reserve का जो इस्तेमाल कंपनी यहाँ पे नहीं कर सकती, यानी कि डिविडेंड है जो capital reserve में से कंपनी नहीं पे करेगी। तो अब यहाँ पे capital प्रॉफिट कौन से होते हैं जिनसे कंपनी capital reserve को क्रिएट करती है। जैसे गेन हो गया या प्रॉफिट हो गया फिक्स्ड असेट को सेल करने के लिए। जो फिक्स्ड असेट होती है ये लॉन्ग टर्म होती है, ये नॉन रिकरिंग नेचर की होती है। जब फिक्स्ड असेट को सेल करने से कंपनी को प्रॉफिट हो जाता है तो वो कौन सा प्रॉफिट कहलाता है, capital प्रॉफिट कहलाता है। ऐसे गेन या प्रॉफिट हो गया purchase of running business. Running business होता है, कई बार हम चलता हुआ बिजनेस ले लेते हैं किसी का जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो उसमें जब बिजनेस को परचेज किया गया तो उससे प्रॉफिट हो गया, गेन होगा कंपनी को, तो वो भी क्या है, कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है, क्योंकि बिजनेस है जो हर रोज नहीं खरीदा जाता, ये नॉन रिकरिंग नेचर का होता है। गेन हो गया फर्म को, यानी गेन या प्रॉफिट हो गया रीइशू या फिर फॉरफिट करने से, रीइशू करने से जो फॉरफिट शेयर, फॉरफिट शेयर का मतलब होता है कि जब कंपनी शेयर से इशू करती है तो जब उन शेयर होल्डर से पैसा मंगवाती है तो कुछ शेयर होल्डर क्या करते हैं, डिफ़ॉल्ट करने लग जाते हैं, कॉल्स का पैसा नहीं देते हैं। जब कंपनी पैसा मंगवाती है तो वो पे नहीं करते हैं, तो उन्हें डिफ़ॉल्टर शेयर होल्डर से कंपनी क्या करती है, अपने शेयर्स को वापस ले आती है और जो वो ऑलरेडी पैसा पे कर चुके होते हैं शेयर होल्डर, उनका पैसा जब्त कर लेते हैं कंपनी। तो जब उन फॉरफिट के शेयर को दोबारा रीइशू करती है आगे किसी और को, तो उसको रीइशू करते समय अगर प्रॉफिट होगा कंपनी को तो वो किस नेचर का प्रॉफिट कहलाएगा, capital प्रॉफिट कहलाएगा, क्योंकि कंपनी जो हर रोज शेयर्स इशू नहीं करती है, नॉन रिकरिंग नेचर का होता है। इस कारण से जो इसका प्रॉफिट होगा, गेन होगा, वो किस नेचर का होगा, कैपिटल नेचर का होगा। कहते हैं गेन या profit on redemption debenture. Redemption debenture का मतलब क्या होता है कि जब कंपनी डिबेंचर्स का पैसा वापस लौटाती है, उसको रिडीम करती है, तो उसको बोलते हैं रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स। तो यहाँ पे जब रिडम्पशन करते समय कंपनी को कुछ बेनिफिट हुआ है, गेन हुआ है, तो वो भी किस नेचर का होगा, कैपिटल नेचर का होगा। तो कहते हैं जितने भी capital प्रॉफिट मेंशन किए गए हैं ऊपर पढ़ के आए हैं, इन सब में से हम क्या क्रिएट करके चलते हैं, capital reserve जो क्रिएट किया जाता है।
नेक्स्ट आता है capital redemption reserve. Capital redemption reserve create किया जाता है जब हम शेयर्स को, अ, रिडीम करते हैं तो उसके लिए हमें क्रिएट करना पड़ता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, यानी कि ये शेयर्स को रिडीम करने के लिए जो रिजर्व क्रिएट किया जाता है उसे कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व है जो बोला जाता है। सिक्योरिटी प्रीमियम जो हम शेयर्स को कई बार इशू करते हैं एक्स्ट्रा अमाउंट में, 10 वाला शेयर जैसे 12 में इशू करते हैं 2 रुपये क्या होगा सिक्योरिटी प्रीमियम, तो यहाँ पे हम उसको सिक्योरिटी प्रीमियम को शे-, अ, शो कर देंगे। नेक्स्ट आता है debenture redemption reserve. Debenture redemption reserve जो क्रिएट किया जाता है ये डिबेंचर्स को रिडीम करने के लिए किया जाता है, यानी कि जब डिबेंचर्स को रिडम्पशन करना पड़ता है तो उसके लिए पैसा चाहिए होता है कंपनी को, तो उसके लिए वो धीरे-धीरे पैसा इकट्ठा करना शुरू कर देता है डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व के अंदर। तो ये भी किसमें आएगा, reserve and surplus head के अंदर आएगा। रिवैल्यूएशन रिजर्व, रिवैल्यूएशन रिजर्व जो होता है जब कंपनी अपनी असेट्स और लाइबिलिटी का रीवैल्यूड करती है, दोबारा से उसकी चेक करती है वैल्यू कितनी है मार्केट वैल्यू में, तो उसको रिवैल्यूएशन करते समय प्रॉफिट होता है, तो वो प्रॉफिट कौन सा कहलाएगा, यानी कि वो कैपिटल नेचर का प्रॉफिट कहलाएगा। नेक्स्ट आता है share options outstanding account. Share option outstanding account का मतलब क्या होता है, इट इज़ ए रिजर्व, कहते हैं ये एक ऐसा रिजर्व होता है which represent the difference between, किसके बीच में डिफरेंस क्रिएट करता है ये, मार्केट वैल्यू और इशू प्राइस के बीच में। Issue to employ under employ stock option scheme, यानी कि जो ई एस ओ पी के तहत शेयर्स इशू किए गए थे तो उन शेयर्स का जो मार्केट वैल्यू होती है, जो इशू प्राइस होता है, उनका डिफरेंस होता है, उसको रिप्रेजेंट करता है ये रिजर्व। कहते हैं एग्जाम्पल के लिए if the shares are issued, कहता है अगर शेयर इशू किए गए हैं एम्प्लॉयज़ को सिक्सटी रुपये में, जो शेयर्स है उसकी मार्केट वैल्यू मान लो हंड्रेड है, मार्केट में अगर इशू करती कंपनी उसको हंड्रेड रुपये मिलती, अगर उसने ई एस ओ पी के तहत अपने एम्प्लॉयज़ को दे तो सिर्फ सिक्सटी रुपये में उसको इशू करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सिक्सटी और हंड्रेड का डिफरेंस फोर्टी, तो फोर्टी क्या कहलाएगा, ये क्रेडिट किया जाएगा इस रिजर्व के अंदर। नेक्स्ट आता है अदर रिजर्व। अदर रिजर्व जो जैसे रिस्ट्रिक्ट किए जाते हैं जनरल रिजर्व ओनली, कहते हैं इसके अंदर सिर्फ जनरल रिजर्व को हम शामिल करते हैं। नेक्स्ट आता है surplus. Surplus क्या होता है, कहते हैं ये बैलेंस होता है प्रॉफिट एंड लॉस का, जो आफ्टर एप्रोप्रिएशन, कहते हैं जो किसके बाद बचते हैं, एप्रोप्रिएशन के बाद, जैसे डिविडेंड, बोनस, शेयर और ट्रांसफर टू, अगर कुछ रिजर्व वगैरह में ट्रांसफर किया गया उसके बाद जो बचता है उसको हम surplus बोलते हैं। जो रिजर्व होते हैं वो स्पेसिफिकली रिप्रेजेंट करते हैं, कहता है earmarked investment shall be term as a fund. कहते हैं अगर रिजर्व स्पेसिफिकली रिप्रेजेंट करते हैं किसी इन्वेस्टमेंट को तो उसको क्या बोला जाता है, फंड बोला जाता है। यानी कि अगर रिजर्व किसी स्पेसिफिकली रिप्रेजेंट करते किसी इन्वेस्टमेंट टाइप को तो वही रिजर्व क्या कर, बन जाएंगे, फिर फंड बन जाएंगे अगर वो स्पेसिफाई कर रहे हैं किसी इन्वेस्टमेंट को। नेक्स्ट कहते हैं जो डेबिट बैलेंस होता है statement of profit and loss का, वो शो किया जाएगा नेगेटिव फिगर में, किस हेड के अंदर, surplus हेड के अंदर। इसी तरीके से कहते हैं जो बैलेंस होता है reserve and surplus का, after adjusting negative balance adjust करने के बाद अगर कुछ बचता है, if any, shall shown under the head reserve and surplus even if the resulting figure is a negative. चाहे बेशक रिजल्टिंग फिगर नेगेटिव आ जाए लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे, उसको शो करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो नेगेटिव बैलेंस होता है, यानी कि नेगेटिव बैलेंस किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, लॉस को। जो, जो लॉस होता है उसको हम reserve and surplus के अंदर माइनस करके दिखाएंगे, चाहे बेशक जो रिजल्ट हमें नेगेटिव ही क्यों ना मिले, फिर भी उसको नेगेटिव फिगर करके हम शो कर देंगे।
जैसे यहाँ पे हमें एग्जाम्पल दिया गया है, एग्जाम्पल के स्टेटमेंट कवर करते हैं। कहते हैं कि ओलिम्पस लिमिटेड ने ओपनिंग डेबिट बैलेंस, डेबिट किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पे लॉस को, कहते हैं डेबिट बैलेंस पड़ा है 5 लाख का, और जो reserve and surplus है balance sheet के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, कहते हैं इट अर्नड ए प्रॉफिट, अब उसको प्रॉफिट हो गया है फॉर द ईयर 31 मार्च 22 में, अब उसको इस साल प्रॉफिट हो गया है, तो कहते हैं कैसे इसको balance sheet के अंदर दिखाएंगे। जब नोट्स टू अकाउंट्स प्रिपेयर किया जाएगा reserve and surplus का, तो सरप्लस जो स्टार्टिंग में हमारे पास ओपनिंग है वो नेगेटिव है 5 लाख का, तो नेगेटिव दिखा देंगे। अब ड्यूरिंग द पीरियड उसको प्रॉफिट हो गया कंपनी को 8 लाख का, तो यहाँ पे पॉजिटिव दिखा देंगे ये प्रॉफिट है। तो यहाँ पे जो 8 प्लस का है यानी प्रॉफिट है, ये लॉस है, तो एडजस्ट करके 3 लाख हमारे पास बनता है, तो यही 3 लाख कहाँ दिखा देंगे हम यहाँ पे 2022 के डाटा के अंदर दिखा देंगे reserve and surplus हेड के अंदर। जो लास्ट ईयर था 21 उसमें लॉस था तो नेगेटिव फिगर दिखा दी है। जिस साल हमें एडजस्ट करके 3 लाख प्रॉफिट हुआ तो यहाँ पे 3 लाख है जो प्रॉफिट दिखा दिया जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों सम था, आई होप क्या आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्लास में इसको कंटिन्यू करेंगे, टॉपिक जो बनते हैं। ऐसी रेगुलर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe, like एंड शेयर करें।